Hello friends, welcome to YouTube channel Nisha study point. Guys, आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं एक poem The_Tale_Of_Custard_The_Dragon, जो कि Ogden Nash के द्वारा लिखी गई है। ये पोइम है जो वो बैलेड फॉर्म में लिखी गई है। बैलेड फॉर्म क्या होती है कि एक मतलब स्टोरी टाइप होती है, म्यूजिकली वे से जो स्टोरी है वो बताई जाती है और उसमें कुछ वर्ड्स भी ऐसे यूज़ किए जाते हैं जो कि लय से बने। जैसे रियली और ट्रूली, ये इंग्लिश के वर्ड हैं और इनको लय में लाने के लिए पोइम में रियलियो और ट्रूलियो लिखा गया है। रियलियो और ट्रूलियो ये कोई वर्ड नहीं है, बल्कि रियली और ट्रूली को ऐसा लिखा गया है। तो ये जो स्टोरी है वो बेलिंडा नाम की एक लड़की की है और उसके पास जो चार पेट्स हैं उनके बारे में बताया है। तो शुरू करते हैं हम हमारी ये poem The_Tale_Of_Custard_The_Dragon। Belinda lived in a little white house. जो बेलिंडा है वो लिटिल वाइट हाउस में रहती थी। With a little black kitten, एक छोटे से बिल्ली के बच्चे के साथ, and a little grey mouse, और एक छोटे से ग्रे कलर के माउस के साथ, and a little yellow dog, और एक येलो डॉग के साथ, and a little red wagon, और उसके पास क्या था, एक little red wagon, wagon means चौपहिया गाड़ी थी जो कि लाल कलर की थी। एंड ए रियली और ट्रूलियो लिटिल पेट ड्रैगन। ये रियली और ट्रूलियो मतलब क्या है कि ये वर्ड नहीं है बल्कि रियली और ट्रूली को रिदम में लाने के लिए, क्योंकि ये जो पोइम है वो बैलेड फॉर्म में है और यहाँ पे जो पोइट है वो पोइम को लय में लाना चाहता है, इसलिए उन्होंने रियली और ट्रूली, ट्रूली को रियली और ट्रूलियो में मतलब ऐसे लिखा है। लिटिल पेट ड्रैगन, और उसके पास क्या था, एक ड्रैगन था जिसके मुंह से आग निकलती हो। तो उसके पास ये चार पेट थे। Now the name of the little black kitten, अब इनके नाम बताएंगे कि जो ब्लैक किटन था उसका नाम क्या था, Ink. And the little grey mouse, और जो लिटिल ग्रे माउस था she called him Blink. And the little yellow dog was sharp as Mustard, और जो येलो डॉग था उसका नाम मस्टर्ड था। But the dragon was a coward, coward means कायर, लेकिन जो ड्रैगन था वो कायर था, वो डरता रहता था छोटी छोटी बातों से। And she called him Custard, तो उसका नाम उसने कस्टर्ड रखा था। Custard the dragon had big sharp teeth, जो कस्टर्ड नाम का ड्रैगन था उसके बड़े दांत थे और नुकीले दांत थे। And spikes on top of him, spikes means कील, और उसके जो ऊपरी भाग है शरीर का, उसके ऊपर कील थी, स्पाइक्स थी। एंड स्केल्स अंडरनीथ, और नीचे की तरफ क्या था, स्केल्स मतलब धारियाँ थी। Mouth like a fireplace, और जो उसका मुंह था ड्रैगन का वो फायर प्लेस यानी कि भट्टी जैसा था, उसमें से आग निकल रही थी। चिमनी फॉर ए नोज, और नो न, उसकी नो नोज थी वो कैसी थी, चिमनी जैसी थी क्योंकि उसमें से धुआं निकल रहा था। एंड रियली और ट्रूली और daggers on his toes, toes means पंजे और ड्रैगर मीन्स चाकू, और उसके जो पंजे थे उस पर, अ, पंजे वो कैसे थे, चाकू जैसे थे उसके। Belinda was as brave as a barrel full of bears. Barrel full of bears मतलब भालुओं का जो झुंड होता है। जो बेलिंडा है वो अपनी बहादुरी का दावा करती है कि वो इतनी बहादुर है जितनी कि भालुओं का झुंड होता है। And Ink and Blink chased lions down the stairs. Chase means पीछा करना, और इंक और ब्लिंक बोलते हैं कि वो पीछा करके लायंस को सीढ़ियों से नीचे भगा सकते हैं। Mustard was a brave as a tiger in a rage. और जो मस्टर्ड है वो इतना साहसी है, वो ऐसा बोलता है कि मैं इतना साहसी हूँ जितना कि tiger in a rage. Rage means गुस्सा, जितना कि एक टाइगर गुस्से में होता है। But must, uh, Custard, sorry, Custard cried for a nice safe cage. Cage means पिंजरा, लेकिन जो कस्टर्ड है वो सिर्फ एक सुरक्षित पिंजरे की मांग करता रहता है। Belinda tickled him. Tickled means सताना। She tickled him unmerciful. वो बिना दया के कस्टर्ड को सताती रहती है। इंक, ब्लिंक एंड मस्टर्ड, ये जो तीनों, अ, बेलिंडा के जो पेट हैं, they rudely called him Percival. ये उसको पर्सिवल बुलाते हैं। किसको? कस्टर्ड को। जो पर्सिवल है वो क्या होता है, एक जो पुरानी जो कहानियाँ होती हैं उसमें एक कैरेक्टर होता था जो कि शरीर से बड़ा लेकिन आदतों से मतलब छोटा होता था, छोटे बच्चों जैसे आदतें होती हैं उसकी। दे ऑल सेट, वो सभी बैठे हुए हैं, laughing in the little red wagon. उनके पास जो एक रेड वैगन, एक छोटी सी चौपहिया गाड़ी है, उसमें वो बैठकर कस्टर्ड की लाफिंग, हंसी उड़ाते हैं। एट द रियली और ट्रूली और काउडली ड्रैगन, जो कि एक मतलब डरता रहता है ड्रैगन, सचमुच में उसकी हंसी उड़ाते हैं। Belinda giggled till the shook the house. Belinda giggled, giggled means खिलखिलाकर हंसना, और जो बेलिंडा है वो हंसती रहती है जब till she shook the house, जब तक कि वो पूरे घर को हिला नहीं देती। And Blink said whick, whick मतलब एक जैसे चूहा बोलता है ना, मतलब आवाज़ ची ची की आवाज़ करता है, वैसे ये आवाज़ है उसकी। Which is giggling for a mouse, जो कि एक चूहे की हंसी होती है। विक जैसे बोलता है वो एक चूहे की हंसी है।
Ink and Mustard rudely asked his age, और इंक और जो मस्टर्ड है वो मजाक उड़ाते हुए कस्टर्ड की एज पूछते हैं। When Custard cried for a nice safe cage, लेकिन फिर भी जो कस्टर्ड है वो एक सुरक्षित पिंजरे के लिए रोता रहता है, मांग करता रहता है। Suddenly suddenly they heard a nasty sound, अचानक ही वो एक नेस्टी साउंड, नेस्टी मीन्स अजीब सी साउंड सुनते हैं। And Mustard growled, Mustard growled, जो मस्टर्ड है वो गुर्राता है आवाज़ को सुनकर। And they all looked around, और वो अपने चारों तरफ देखते हैं। मिवोक क्राइड इंक, जो इंक है वो मिवोक की तरह मतलब चिल्लाता है, मिवोक करके उसकी आवाज़ है वो। एंड ओ क्राइड बेलिंडा, और बेलिंडा बोलाती है ओ for this, for there was a pirate climbing in the window. Window means window and pirate means लुटेरा, क्लाइंबिंग आते हुए या चढ़ते हुए। और फिर वो देखते हैं कि वहाँ से विंडो में से एक लुटेरा आ रहा है, चढ़ रहा है। Pistol in his left hand, pistol in his right, यानी कि उनके दोनों हाथों में पिस्टल थी। किसके? पायरेट के, लुटेरे के हाथ में, लेफ्ट हैंड में और राइट हैंड में। And he held in his teeth एक कटलेस ब्राइट, और उसने पकड़ी हुई थी किसमें? टीथ में एक कटलेस, एक ब्राइट कटार, एक तेज धार वाली कटार। हिज बियर्ड वॉज ब्लैक, और उसकी जो दाढ़ी थी, बियर्ड थी, वो ब्लैक थी। वन लेग वाज वुड, और एक जो टांग थी उसकी वो वुड, लकड़ी की थी। It was clear that the pirate meant no good, ये भी बहुत ही मतलब क्लियर था कि जो लुटेरे का जो इरादा है, मेंट था नो गुड, वो कोई अच्छा नहीं था। बेलिंडा पेल्ड, पेल्ड मीन्स भय से मतलब चेहरा पीला हो जाना। And she cried help help, और इस पर वो हेल्प हेल्प चिल्लाती है। But Mustard fled with a terrified yelp, yelp means एक तीखी आवाज़ और टेरिफाइड मीन्स बहुत भयभीत हो जाना। और अब जो मस्टर्ड है ये सब देखकर एक भय से एक तीखी आवाज़ निकालता है। Ink trickled down to the bottom of the household. Trickled means धीरे धीरे चलना। इंक चला गया धीरे धीरे bottom of the household, जो घर में चीज़ें रखी थी उनके नीचे। एंड लिटिल माउस ब्लिंक, और जो छोटा चूहा था ब्लिंक, स्ट्रेटेजिकली उसने सबसे अच्छा माना माउस होल्ड अपने चूहे घर में जाना।
But up jumped Custard. वो जो तीनों पैट थे वो डर के मारे छुप जाते हैं और बेलिंडा भी डर जाती है, लेकिन जो कस्टर्ड है वो जंप करके आता है एकदम snorting like an engine. Snorting means फुफकारता हुआ, और कस्टर्ड फुफकारता हुआ एक इंजन की तरह आता है। Clashed his tail, clashed means मारना एंड टेल मीन्स मतलब उसकी पूंछ को, वो अपनी पूंछ को मारता है इधर उधर। Like irons in a dungeon, जैसे कि कैदी होता है ना, मतलब काल कोठरी में, डंजन मतलब काल कोठरी, और लोहे, आयरन्स मतलब लोहे की जंजीर, जैसे कैदी लोहे की जंजीर को जब हिलाता है तो जैसी आवाज़ आती है, विद ए क्लैटर खड़खड़ाहट की आवाज़ आती है, एंड ए क्लैंक और झंझनाहट की आवाज़ आती है, and a jangling squirm, squirm मतलब ऐठन या बल, और जब वो जंजीर को मतलब बल देता है, इधर उधर करता है मतलब, तो खनखनाहट और झंझनाहट की आवाज़ आती है। He went at the pirate like a robin at a worm. Robin मतलब एक पक्षी होता है, एट ए वॉर्म, वॉर्म मतलब एक कीड़ा, और जो कस्टर्ड है वो पायरेट पर, लुटेरे पर इस तरह से झपटता है जैसे कि लाइक ए रोबिन, जैसे एक रोबिन पक्षी झपटता है एट ए वॉर्म, एक कीड़े के ऊपर। The parrot gaped at Belinda's dragon. Gaped मतलब मुंह फाड़ कर देखना। जब जो पैरेट था, जो लुटेरा था, वो मुंह फाड़ कर देखता है बेलिंडा के ड्रैगन की तरफ। And gulped some grog from his pocket flagon. Flagon मतलब एक जो बड़ी सी बोतल होती है, सुराही टाइप, वो होती है। और ग्रोब मतलब दारू, शराब। एंड ग्लब्ड, ग्लब्ड मतलब निगल जाना। और वो अपनी पॉकेट से एक बोतल निकालता है और शराब को पीने लगता है। ही फायर्ड टू बुलेट्स, और अब लुटेरा कस्टर्ड के ऊपर दो गोलियां चलाता है। बट दे डिडंट हिट, लेकिन वो उसको नहीं लगती हैं। एंड कस्टर्ड गोबल्ड हिम, जो कस्टर्ड है वो लुटेरे को खा जाता है, हड़प कर जाता है, एवरी बाइट एक ही साथ। बेलिंडा एम्बेरस्ड हिम, एम्बेरस्ड मतलब प्रेम से गले लगाना। जो बेलिंडा है वो कस्टर्ड को गले लगा लेती है क्योंकि वो उन सबको बचाते हैं। मस्टर्ड लिक्ड हिम, लिक्ड मतलब चाटना, मस्टर्ड उसको चाटने लग जाता है। No one mourned for his pirate victim, mourn मतलब दुख महसूस करना, कोई भी लुटेरे के लिए दुख वैस-, अ, महसूस नहीं करता है कि वो मर गया। Ink and Blink in glee, glee मतलब खुशी, इंक और ब्लिंक है जो वो खुश थे। डिड गायरेट, गायरेट मतलब चक्कर काटना, और कस्टर्ड की अ, चारों ओर चक्कर काटने लग जाते हैं। अराउंड द ड्रैगन, ड्रैगन के चारों ओर। दैट एट द पैरेट, जो कि लुटेरे को खा जाता है।
But presently up spoke little dog Mustard, लेकिन अचानक ही जो लिटिल डॉग मस्टर्ड होता है वो बोलता है, I did have been twice as brave, मैं इससे दो गुना बहादुर हूँ। If I had had not been flustered, flustered मतलब उलझन में पड़ना, अगर मैं उलझन में नहीं पड़ा होता तो मैं इससे दो गुना बहादुर हूँ। And up spoke Ink and up spoke Blink, और इसी बात पर दोनों इंक और ब्लिंक भी बोलने लग जाते हैं। We have been three times as brave, हम इससे तीन गुना ब्रेव हैं। वी थिंक, और हम सोचते हैं हम उसको मार देते हैं। एंड कस्टर्ड सेड, और इस बात पर जो कस्टर्ड है वो कहता है कि आई क्वाइट एग्री, मैं मानता हूँ that everybody is brave than me, कि तुम सब मुझसे बहुत ही ज़्यादा ब्रेव हो। Belinda still lives in her little white house, जो बेलिंडा है वो अब भी अपने लिटिल वाइट हाउस में रहती है। With her little black kitten and her little grey mouse, उसके ब्लैक किटन के साथ और ग्रे माउस के साथ, and her little yellow dog and her little red wagon and her really और truly little pet dragon. ये जो फोर लाइंस हैं वो रिपीट हुई हैं, जो स्टार्टिंग की जो लाइंस थी उसी के साथ, तो वही है ये। Belinda is as brave as barrel full of bears, जो बेलिंडा बेलिंडा इतनी बहादुर है कि जितने जो भालुओं का जो झुंड होता है, बैरल होता है, झुंड होता है, वो बहादुर होता है। And Ink and Blink chase lions down the stairs, और इंक और ब्लिंक इतने बहादुर हैं कि वो पीछा करके, चेज मतलब पीछा करना, पीछा करके लायंस को डाउन द स्टेयर्स, सीढ़ियों से नीचे भगा सकते हैं। Mustard is as brave as a tiger in a cage, और जो मस्टर्ड है वो इतना बहादुर है जितना कि tiger in a rage, tiger गुस्से में होता है, रेज मतलब गुस्सा। बस कस, but Custard keeps crying for a nice safe cage, लेकिन अब भी जो कस्टर्ड है वो एक सेफ केज यानी कि एक सुरक्षित पिंजरे के लिए रोता है, मांग करता है। सो ये जो फोर लाइन है और जो पहले जो फोर लाइन्स थी वो पहले रिपीट हो चुकी हैं, वही हैं। तो आई होप कि आपको ये जो फुल जो पोइम है वो बिल्कुल अच्छे से समझ में आई होगी। सो कमेंट में आप बता सकते हैं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी।